ओके तो और एक पुजल के साथ 3 by 3 पुजल है तो we can use only 1, 2, 3 नमबर और कोई नमबर अब यूज नहीं कर सकते हैं जैसे कि यहाँ अगर पुरी पुजल के अंदर सबसे पहले आपको क्या देखना है कि 3 भी कौनसा है मतलब कि कोई भी नमबर के आजू बाजू sign नहीं एसा कुनसा नमबर है तो यह है 2, अगर यहाँ 2 है अभी आगे जाएंगे हम 3 plus, 3 plus कैसे होता है कुनसा नमबर हम यूज करेंगे तो 1,2, यह तो 2,1, यही नमबर इन्स करेंगे लेकिन यहाँ 2 आ गया है तो भी यहाँ के आएगा, 1,2 आएगा अगर यहां 1 आ गया है, 2 आ गया है, तो यहां के आएगा, 3, क्योंकि रोजब कॉलं में कोई भी डीजित रिपीट नहीं होगा अगर यहां 3 आया तो यहां कुंसर नमबर हम लेंगे तो जिसका answer 1 आएगा और subtraction करना आए तो 2 आएगा, 3 में से 2 आएगा, तो 1 आएगा, दूसरी चीछ यहां 2 आगया, यहां 1 आगया, तो यहां क्या आएगा, 3 आएगा, 3 में से किसको cut करेंगे तो answer 2 आएगा हमारा, 1 आए के आप कोई भी digit repeat नहीं हो रहा है, ओके?